अधर आज वो शुरुवात करने के लेक्चर नंबर 3 से जसके अंदर हमने कल के लेक्चर में दिसकर्स किया था उसी चीज़कों लोग कांटिनीव करने वाले था इस method of preparations of alkyl halide बराबर तो previous lecture में हमने क्या डिसकर्स किया था उसके बारे में फड़ावड एक बार वाइस कर ले था तो हम लोगोंने section 2 में हमने आयूपे स्रेमिंग के बारे में discussion किया कोई भी compound का आयूपे स्रेमिंग कैसे solve करना आ है उसके बारे में हम लोगोंने discussion किया था ठीक है और बहुत सरे बच्चे उसका answers भी दे रहे है जो assignments में आपको provide किया था उसके answers भी आप लोग provide कर रहे हो so that's good to see कि आप लोग भी आपक that was from alcohol अब कली मना को बता था alkyl halide का general formula क्या बनेगा Rx correct है जहाँ पे आपका R का मतलब क्या बनेगा students फटा फट से alkyl whereas x का मतलब क्या बन जाएगा halogen group that is halide clear तो ये बन जाएगा आपका alkyl halide अब इस चीज़ का हमें sorry अब इस चीज़ का हमें क्या करना है preparation करना है अब इसको prepare करने के लिए हमने कलक के lecture में एक method के बारे पे discuss किया था that was from alcohol correct है by using some acidic compound हमने इस्वाल किया हुआ HCL हमने इस्वाल किया हुआ HBR और उसका जो भी answer मिलेगा that will be a alkyl halide right so आज हम शिरवात करेंगे second method के साथ that is also from alcohol second method भी आपो दिया हुआ alcohol से but sir दोनों में difference क्या आ रहा है कल हमने जो alcohol का इस्तमाल किया था उसका reaction हमने किया acidic compound के साथ अब आज जो reaction solve करने वाल है आज के lecture में हम जहां पी alcohol इस्तमाल कर रहे है उसकी साथ हम reaction करेंगे PCL3 का PCL5 का and of course SOCL2 now students this is really very important very very important question इसके paper में बहुत बार question पोचा हुआ है अब video को थोड़ा सा आगे बढ़ाने से पहले में आपको बता दो time by using either PCL3 or PCL5 or SOCL2 तो let's begin with the first one which is phosphorus trichloride clear चलो अब इसमें क्या करना है phosphorus trichloride बुला मतलब formula क्या बनेगा that is PCL3 phosphorus pentachloride बुला मतलब formula क्या बनेगा that is PCL5 whereas thionyl chloride मतलब आपका formula क्या बनेगा that is SOCL2 clear तो एके करके reaction solve करेंगे so let's begin with the first one which is PCL3 or phosphorus trichloride clear समझभा आगया चलो फटा पटसे हम दोग reaction शुरुआत करते हैं बोलो सबसे बहले statement हमने किस किस चीजों का इस्तमाल किया हुआ है और उसके बाद reaction solve करेंगे ठीक है चलो सबसे बहले beaker उठालो beaker में क्या डाल दिया alcohol डाल दिया sir alcohol का reaction किस के साथ करने बोला हुआ है so that is phosphorus trichloride मैंने short में लिखा हुआ है अब सारे students ने समझना है phosphorus trichloride reaction को थोड़ा सा heat apply कर दो reaction करने के बाद हमारे पास क्या बनेगा that is alkyl chloride क्या बनेगा alkyl chloride अब sir आपको समझ में कैसा है chloride बनेगा because मिरे बास यहाँ पे क्या दिया हुआ है trichloride तो हमें already वहाँ पे हालोजन के जगा पे chlorine लिया हुआ है तो पेटा answer भी क्या बनेगा alkyl chloride clear शलो अब reaction में solve करेंगे alcohol बोला मतलब general formula r-OH ये बन गे हमारा alcohol reaction करोगे किस के साथ phosphorus trichloride फड़ाफट से formula क्या बनेगा pcl3 reaction करोगे in presence of heat reaction करने के बाद अब करना क्या है बहुत simple reaction है कली मरा को बता था फड़ाफट से बोलना यहाँ भी क्या दिया हुआ है OH which is a electron negative मतलब इसकी बास कौन सा charge होगा negative charge चलो फड़ाफट से यहाँ पर क्या दिया हुआ है cl इसकी बास भी कौन सा charge होगा negative charge होगा चलो यहाँ से कौन निकला OH और उसकी जगा पर कौन आ गया cl आ गया बागी का पुरा structure same बोलो सबसे पहले आ जोएगा r मेरी पास पहले क्या दिया था oh अब उसको replace किया सबसे बहले मुझे बताना यहाँ पे c l कित्र一番 था थीं बार था भी यहाँ पर things कित्रे बार दिया हुआ है एक ये बार दिया हुआ है तो reaction balance हुआ है थो sir reaction is unbalanced organic कौरेक्ट है अग इस reaction को हमें क्या करना है? balance करना है तो कैसे करेंने थाख है चलो cl मेरी पास यहाँ पर तीन बार दिया हुआ है, और यहाँ पर एक बार दिया हुआ है, करेक्ट है, चलो, इसको अगर मुझे बालेंस करना है, किदने से मल्टिप्लाइ करना पड़ेगा, 3 से मल्टिप्लाइ करना पड़ेगा, clear, तो 3 से मल्टिप्लाइ कर लेते हैं, अब मल्टिप्लाइ करना कहा है तो आपकी compound की आगे आगे आपको multiply करना है clear balance इस तरीकी से किया करो ताकि आपका formula change ना हो clear तो हमाने 3 को आगे multiply कर दिया अब ज़रा check करना CL तो balance हो गया but CL को balance करने के चक्कर में कौन बिगड़ गया आर बिगड़ गया बराबर मेरे पास यहां पे आर कितनी बार है एक बार और यहां पे कितनी बार है तीन बार तो इसको भी मुझे balance करना पड़ेगा तो फटा पट से बोलना कितने से multiply करो तीन से multiply करना है इस तरीके से multiply करो तो आपकी आपका main formula change ना हो clear चलो अब इसके byproduct के बार में देखते हैं मुझे बताना hydrogen कितनी बार है तीन बार दिया हुआ है तो एक list बना लो byproducts के hydrogen तीन बार दिया हुआ है चलो oxygen मेरे पास कितनी बार दिया हुआ है oxygen आगए सर हमारे पास तीन बार चेक करना phosphorus मेरे पास कितनी बार दिया हुआ है एक बार दिया हुआ है तो पी, clear, oxygen मेरे पास कतनी बार दिया हुआ है, तीन बार, तो यहाँ पर आज़ आज़ आएगा, H3PO3, clear, तो यह बन गया आपका by product, टेक है, और इसका main answer क्या मिलेगा, R-C-L, चलो फटाफट से बताना, R का मतलब क्या बनेगा, alkyl, और C-L का मतलब क्या बनेगा, chloride, clear, तो यह बन गया हमारा पहला reaction, बस यहाँ पर charges बताने के जरुवत नहीं है, मैं आपको सिर्फ समझाने के लिए charges बता था, कौन निकला, कौन आया, clear, तो यह reaction बन गया, PCL 3 के साल, चलो फटाफट से move on करेंगे, second reaction के ओपर, example सारे में एक साथ लेके बताने वाला, और हाँ, खास ब कम के टाइम में, आप reaction किस तरीके से याद कर सकते हो, उसके बारे में भी बताने वालो, तो प्लीज वीडियो स्किप मत करना, टेक है, शलो, तो मेरे पास यहाँ पर दिया हुआ हुआ है, phosphorus, pentachloride, फटा फट, formula क्या बनेगा, PCL 5, clear, शलो, directly reaction solve पर लेते हैं, चलो, बोलो, स टेक है, reaction should be in presence of heat, clear, reaction करने के बाद, जैसे हमने उपर किया हुआ है, वसे आपको नहीं चीप करना है, फटा फट से बोलो, यहाँ पर का दिया हुआ है, OH, कौन सा चार्च, negative charge, यहाँ पर का दिया हुआ है, CL, कौन सा चार्च, negative, चलो, कौन निकला यहाँ से, OH, और उसकी ज बिल्कुल भी छेडा हुआ, नहीं है, तो यहाँ पर आज़ाएगा सबसे पहले, R, clear, चलो, OH की जगा पे, अब कौन आ गया, CL, तो यहाँ पर बन ज़ाएगा, R' CL, प्लस, अब इसकी byproducts के बारे में दियान से देखो, टेक है, अब जब आपको byproducts निकालने नहीं आ रहा है, सरे एक बार है, और तो कई पर देखने रहा, ठेक है, oxygen मेरे पास कितने बार है, सरे एक बार है, ठेक है, phosphorus मेरे पास कितने बार है, एक बार है, ठेक है, chlorine मेरे पास कितने थे, 5, सारे बच्चों का दियान यहाँ पे, बेलकुल भी यहाँ वाँ पे देखना नहीं है, ठेक अब इतने सारे मेरे पस element दिये हुआ है ये सारे elements वैसे अब हमें क्या गरना है byproduct बनाना है चलो मुझे बताना hydrogen कितने बार दिया हुआ है students एक बार दिया हुआ है hydrogen का दिल किसके उबरा आ गया chlorine के बास आ गया hydrogen electropositive है और chlorine electron negative है clear तो hydrogen एक बार है तो एक hydrogen एक chlorine को अपने पास लेगा दोनों मिलके क्या बनाएंगे बिटा that is HCl तो ये बन गया मेरा पहला byproduct चलो hydrogen की कहानी खतम हो गई चार में से एक चला गया कितने बाकी बचा तीन बाकी बचा अब सर आगी क्या करेंगे चलो बलकुल attention लेनी वाली बात नहीं है बोलो phosphorus कितने बार दिया हुआ है एक बार दिया हुआ है oxygen कितने बार दिया हुआ है एक बार दिया हुआ है तो यहाँ पे आज़ाएगा PO clear CL में रपस कितने बार दिया हुआ है तीन बार दिया हुआ है तो यहाँ पर आज़ आएगा फड़ाफट से CL के नीचे 3 और अगर इसका नाम आपको जानने के बड़ी उच्छुकता है तो POCL3 को हम बोलते हैं बड़े प्यार से Phosphoryal Chloride, clear? Phosphoryal Chloride, यह इसका नाम है, चीक है? बड़ उसका नेमिंग आपको लिखने के जरुवत बिल्कुल नहीं है जो मेन आंसर होता है, उसी का नाम लिख लिया करो That is Alkyl Chloride, clear? समझभा आगया, तो इसमें भी Alkyl Chloride बना इसमें भी Alkyl Chloride बना, बस फरक इतना हा रहा है? पहले वला रियाक्शन, Pacil 3 के साथ और दूसरा रियाक्शन, Pacil 5 के साथ, clear? चला, फटापट से लास्ट वला रियाक्शन के उपर जाएंगे That is Thionyl Chloride, फटापट Thionyl Chloride का formula क्या बनेगा? students, फटापट से आंसर, SoCl2 दिख रहा है ना, यहीं भी तो लिखा हुआ है SoCl2, चला, फटापट रियाक्शन इसका solve कर लेते हैं बहुत simple है, फिर उसके बाद shortcut trick भी बाग ही है चला, बोलो, सबसे बहले बरतन ले लो That is Beaker, बड़े प्यार साम उसका नाम रखा हुआ है Beaker लिया, चला है, पहले किसको डाल दिया Alcohol, चला है, उसके नदर डालना Plus, reaction किसके साथ, Thionyl chloride Thionyl chloride, मैंने शॉर्ट में लिखा हुआ है Reaction should be in presence of heat और sometimes यहाँ पर reflux pyridine भी लिखा जाता है Heat या फिर यहाँ पर कभी कबार Reflux pyridine Reflux pyridine, clear? यह भी लिखा जाता है Reaction करने के बाद, वापस क्या में लेगा students? Alkyl chloride, क्या में लेगा? Alkyl chloride, समझभा आ गया Same reaction करना है, कोई tension लेने के जरूवत नहीं है टेक है, चला, फटा पट से बोलना शुरुआत कहां से की सरने? Alcohol, formula क्या बनेगा? R' OH, तीज़, चला, आगे बढ़ते है Plus, reaction किसके साथ? Thionyl chloride, formula क्या बनेगा? SO, Cl2 बलकुल tension लेना नहीं है, बस आराम से अब ध्यान दो In presence of heat, या फिर Reflux pyridine Reaction करने के बाद, same चीज़ करना है बोलो, क्या दिख रहा है यहाँ पे? OH, कौन सा charge? Negative charge, क्या दिख रहा है यहाँ पे? Cl, कौन सा charge? Negative, अब Cl क्या करेगा? OH को replace करेगा तो OH निकला उसके जगा पे कौन आ गया? Cl आ गया, correct है तो देख रहाँ यह action क्या बनेगा? बोलो, R के साथ छेड़ चार्ड नहीं हुआ बराबर, यहाँ पे कौन था? OH, उसकी जगा पे कौन आ गया? Cl, तो formula बनेगा R-Cl, clear? तो इसका naming क्या बनेगा? That is, alkyl chloride, clear? समझ में आ गया? चालो, अब इसके by product अगर directly नहीं आ रहा, list बना लो क्या क्या चीज़ें मेरे पास वागी बच्ची हुई है ध्यान सा देखो sorry मेरे पस H कितनी बार है? एक बार है, ठीक है? चालो, H आ गया, एक बार मेरे पस oxygen कितनी बार है? एक oxygen यहाँ पे और एक oxygen यहाँ पे ध्यान सा देखना, ठीक है? पडोस वाले के घर पे चेक कर लिया करो, कहाँ पे कितनी है यहाप एक बार है यहाप एक बार है बेटा ऑक्सिज़न कितने हो गया दो हो गया एक तुमारे कितवकिते वाल किदे राउना के विखा एक सेकैने वी ने जिस्टे के शरहूँ कहले हो कुछ और दिख रहा है हां सल्फर है न सल्फर कितनी बार दिया हुआ है एक बार मैं भूल गया तुम मत भूलनाब च्छाब साथ यह शुद्र को में ला लो टेट चालो Hydrosion कितने बार है एक बार देखो उसकी प्रीमी का यहाँ पर वैटी हुई है इस बार CL भी E की बार है चलो H आगया एक बार CL आगया एक बार दोनों मिलके क्या बनाएंगे HCL बनाएंगे चलो दोनों की काहनी खताम H चला गया CL चला गया SO2 और गयास होने की वज़न से दोनों चीज़े क्या हो जाएंगे liberate हो जाएंगे तो HCL भी आपका gaseous form में evolve होगा sulfur dioxide भी आपका gaseous form में evolve होगा clear? charges बताने के जरुवत नहीं है just to explain आपको मने वो charges बताएं थे clear? so that was all about the three different reaction PCL3, PCL5 and SOCL2 अब shortcut trick बताने से पहले मैं आपको एक चीज़ याद करने के लिए मैं जरूर बोलूँगा because अभी reaction solve करने में जुतना time लगा ना बस दो मिनिट से भी कम का time आपको लगेगा shortcut, तीनो reaction बस उसके पहले हरेक का byproducts आपको याद रखने हरेक के byproduct अगर मैंने PCL3 पूछा तो आपका byproduct याद कर लो H3PO3 समझा बैरे जिसको highlight किया वो उसके byproducts याद कर लेना है PCL3 का byproduct क्या बनेगा H3PO3 ठेक है PCL5 का अगर मैंने पूछा तो इसका byproduct बनेगा HCl plus POCl3 ये बनेगा इसका byproduct और तो इसका byproduct याद रखना HCl plus SO2 फटा बट दो मिनिट का टाइम दे रहा हो अच्छो से याद करना वीडियो को pause करना और उसके बाद याद करने के बाद आपने वापस प्ले बटन दबा देना ठेक है चलो आप बढ़ेंगे इसके shortcut के बारे में तो सुडेंट्स वन आपको बता आथा आपको मैं shortcut बताने वालो तीन reaction के बारे में PCL3, PCL5 और SO, CL2 clear so I hope आप लोगों ने आपके byproducts के naming आप लोगों ने याद कर लिये होंगे मतलब आपके जो formula दिये थे byproducts वो आप लोगों ने याद कर लिया होगा तो चलो शुरुबात करते हैं अब इसके shortcut की बारे में दो मिनिट से भी कमका time लगेगा आपको reaction solve करने में चलो फटावाट पहला reaction किसके साथ? PCL3 के साथ दूसरा reaction किसके साथ? PCL5 के साथ तीसरा reaction किसके साथ? मैं आपको बताओ था reflex पाइरेडिंग अब मुझे बताओ PCL3 का PCL3 का byproduct क्या बताओ था? फटा फट से H3PO3 मैंने यह आपे पूछा तुमारे दिमाग में वहाँ पे answer होना चीए PCL3 का byproduct क्या बनेगा? H3PO3 PCL5 का byproduct क्या बनेगा? HCl plus POCl3 यह बन गया आपका PCL5 का वरेस SOCl2 का byproduct क्या बनेगा? HCl plus SO2 gas होने के वज़े से evolve correct है चला तीनों के byproduct साग है अब मुझे बताओ तीनों का reaction हमने किसके साथ किया था? alcohol के साथ तो formula बनेगा R' OH R' OH यहा बेभी R' OH clear? तो यह बन गया हमारे पस तीनों आप मुझे बताओ reaction कैसे किया था? बोलो कौन निकलेगा यहां से? OH उसकी जगा पे कौन आएगा? CL कौन निकलेगा? OH कौन आएगा? CL कौन निकलेगा? OH कौन आएगा? CL बरबर शलो आपके answer आपके पास बोलो R' CL R' CL R' CL ठीक है? अब तीनों reaction में मैंने आपको बताया था first वाले reaction को balance करना है और wrist बाकी बच्चे वब दोनों reaction को balance करने की ज़रूराद नहीं है correct है? तो first वाले को balance करता है कित्रे से multiply किया था मैंने? 3 से और यहां भी भी कित्रे से multiply कर दिया था? 3 से तो यह आगए आपके तीनों reaction दो मिनट से भी कम के time में आपको मैंने solve करके बता दिया ठीक है? तो यह है आपका shortcut for PCL3 PCL5 and SOCL2 So I hope आपको यह shortcuts याद होंगी because यह questions आपके बहुत ज़़ा important है और paper में बहुती ज़ादा बार repeated questions आपको यह दिये होगे ठीक है? तो मैंने आपको इसके shortcuts भी बता दिये अब क्या करेंगी यह questions के basis पे sorry topics के basis पे मैं कुछ questions आपको दे रहा हूँ आप लोग ने मुझे जैसे कल आपका feedback आथा कल आपके बहुत सरबचोगी answers मुझे मिलेते हैं please उसी तरह किसे studies करो और time to time आपका homework assignments आप लोग submit करोगे ठीक है? तो मैं आपको कुछ questions प्रोवाइड कर रहा हूँ इसी चीज के basis पे PCL3, PCL5 और SOCL2 के basis पे ठीक है? फड़ा पट से इसका answer निकालना है और जुद्नी जुल्दी हो सकता है उतना जुल्दी मुझे send कर देना ठीक है? पॉस किया? ओके तो यहां भी कुछ questions में आपको आपको आज़ान assignment दीए होगे तीन questions है ठीक है? एक बार में आपको बताओ तो question number one में action of the following on ethyl alcohol ठीक है? PCL3 का reaction किसके साथ करोगी? ethyl alcohol PCL5 का ethyl alcohol SOCL2 का ethyl alcohol और reaction क्या बनेगा? answer क्या बनेगा? वह आपने मुझे send करके बताना है ठीक है? next one question number two action of SOCL2 that is thionyl chloride on isopropyl alcohol ठीक है? अब यहाँ बज़ो में आपको naming दिया हुए यह आपका common naming है isopropyl alcohol जिसके बारे में हमने 11 साथ में discuss किया था ISO का मतलब क्या होता है? तो एक बार structure try करो और reaction करके देखो ठीक है? गलत हुआ next one lecture में मैं आपको solve परके जरूर बताऊंगा but make sure first up try कर लो ठीक है? question number three में आपको में एक structure दिया हुआ है यहाँ पर दिया हुए reflex paritin और reaction करने के बाद क्या बनेगा? यह आपको find out करने ठीक है? अब यहाँ भी आप किसको add करोगी वह आप जानो आप देखो reaction solve करो और answer जो भी आएगा वह आपने मुझे बताने ठीक है? next वाले lecture में हम कुछ important reactions के बारे में discuss करने वाले जसे हम लोग बोलते name reactions और paper में guaranteed आपके questions होता है name reactions के ओपर ठीक है? मिलब अब जो reaction scientist के नाम से follow किया जोता है आप उसको बोलते हो name reaction तो उस reaction के बारे में हम next वाले lecture में discuss करने वाले है तो please वीडियो को skip मत किया करो और जो भी आपके नई वीडियो आ रहे है please उसको देख लिया करो ठीक है? so stay tuned for the next video thank you so much